Dear student, आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, आज हम escape sequence in C के बारे में study करेंगे और देखेंगे कि escape sequence का C programming में क्या use है जितनी भी हमारी programming language हैं, चाहें C हो, C++ हो, Java हो, .NET हो, C Sharp हो, वहाँ पर escape sequence का use किया जाता है जितनी भी हमारी programming languages होती हैं, उन सब के पास में अपने character set होते हैं बट इन character set के अलावा भी, आप ऐसे sequence का use करते हो, जिनकी help से हम ऐसे symbols का use कर सकते हैं जो कि programming में हमें directly implement करना मुश्किल है, हम ये कह सकते हैं, ये जो sequences होते हैं, इनका use हम programming languages में करते हैं जैसे कि हमारे पास में C language है और हमारे पास में C++ language है Now students, escape sequence है क्या? अगर हम escape sequence की बात करें, तो escape का basically मतलब होता है एक निकास क्रम, यानि किस तरीके से हम अपनी programming में ऐसे symbols का use कर सकेंगे, जो कि हमारे पास में available नहीं है An escape sequence is a sequence of characters, यानि कि यहाँ पर भी हमने character का sequence use किया है That does not represent itself, इसका मतलब यह है कि जो symbol आप यहाँ पे use करेंगे, उसका meaning अलग होगा आपने suppose यहाँ पे a use किया है, तो उसका meaning different हो जाएगा, internally computer representation में Now students, जब भी हम इस sequence का use किसी character के साथ में, या फिर हम string literal के साथ में कर दे कि literal भी क्या होते हैं, आपके characters की तरह ही होते हैं, but is translated into another character या अगर आप इसका use escape sequence के साथ में करते हैं, तो उसका meaning change हो जाता है और हमारे पास में एक दूसरा character आता है, या फिर हम यह भी कह सकते हैं, कि हमारे पास में एक दूसरा sequence of character आता है जिसको की programming में implement करना बहुत ही difficult है, या फिर हम यह कह सकते हैं, कि impossible है हम ऐसे characters को directly अपने programming में use कर सकें तो हम यह कह सकते हैं, कि जो escape sequence है हमारा, वो combination है characters का ऐसे combination, characters का, जिनका meaning क्या होगा, different होगा, जिन characters को हम अपनी programming में use करेंगे it means, programming languages में, अगर आपको कुछ special characters को represent करना है जैसे कि आपको double quotes लगाना है, आपको कहीं पे कोई sound देना है, आपको कहीं पे कोई tab लगाना है ठीक है, tab basically क्या होता है, for space का होता है आपको कहीं पे vertical tab लगाना है, spacing करनी है, तो वहाँ पर हम escape sequence का use करेंगे क्योंकि programming में हम इसको directly implement नहीं कर सकते हैं escape sequence हमें help करते हैं, ऐसे symbols का use करने में, जिनको की programming में implement करना थोड़ा सा मुश्किल होता है now students, अगर हम बात करें C programming की, तो हमारे पास में 256, 256 number of characters है character set में, अब जो हमारा character set है, उसको दो parts में divide किया गया है एक हमारे पास में आसकाई character set होता है, दूसरा हमारे पास में extended आसकाई character set होता है अगर मैं आसकाई character set की बात करूँ, तो आसकाई का basically meaning होता है American Standard Code for Information Interchange देखिए, जो भी हम keyboard पे कोई character प्रेस करते हैं, internally वो किसी numeric value में change होता है जितने भी हमारे पास में characters हैं, उन सब को एक proper number दिया हुआ है ये जो number होता है आपका decimal form में होता है लेकिन internally अगर हम बात करें, तो internally ये ही decimal number change होता है आपका binary form में तो हम कह सकते हैं कि जितने भी हमारे पास में characters हैं, उन सब को आसकाई character set में divide किया गया है एक extended आसकाई character set होता है, अगर मैं आसकाई character set की बात करूँ, तो यहाँ पर मेरे पास में 7 bits होती है और extended character set की बात करूँ, तो मेरे पास में यहाँ पर 8 bits होती है अगर मैं C programming की बात करता हूँ, तो C programming में अगर हमारे पास में कोई character variable है देखे, मैंने आपको previously variables के बारे में बताया था, variables क्या होते है variables एक memory का name है, memory location का name है, जहाँ पे हम किसी data value को save करते है suppose आपको कोई character variable बनाना है, तो character जो होता है, वो directly represent नहीं करता है internally जो C language है, उसमें हम askai set का use करते हैं, और askai value जो होती है, वो represent करती है आपकी character value को, for example हमें कह सकते हैं कि हमारे पास में capital A है तो capital A किस से represent होता है, 65 से represent होता है, B 66 से represent होता है तो it means character को वहाँ पर एक numeric value दी गई है ये numeric value decimal form में होती है, और ये internally जो होती है, binary में change होती है तब जाके आपका computer इसको समझ सकता है, कि आपने कौन सा character variable यूज किया है Now students, देखे, अगर आपको escape sequence का use करना है, तो उसका जो syntax होता है, वो क्या है? आपको एक तो backslash लगाना होता है, उसके बाद में हम कोई character यूज करते है अब जब भी आप इसका use करेंगे, तो उसका meaning थोड़ा सा क्या हो जाता है? different हो जाता है हमारे पास में बहुत सारे escape sequence दिये हुए है सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, अगर आपने backslash के साथ में a यूज किया तो इसका मतलब क्या है? alarm और beep it means यहाँ पे हमारे लिए एक sound produce होगा आप अगर चाहते हैं कि programming में आपको किसी particular line पे कोई alarm लगाना है beep लगाना है, आप वहाँ पे intention देना चाहते हैं तो आप वहाँ पर backslash और a का use कर सकते हो now students, देखें, आपको backspace देना है ठीक है? तो backspace देने के लिए आप क्या करेंगे? slash और b का use करेंगे जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो escape sequence होते हैं वो ऐसी characters होते हैं जिनका कि आप अगर use करें तो उनका meaning क्या हो जाता है? change हो जाता है जैसे कि आपने यहाँ पे b का use किया तो internally क्या है? slash और b क्या है? backspace है इसी तरीके से अगर आपको किसी form को feed करवाना है तो आप वहाँ पे backward slash और f का use करते हो अगर आपको new line में control को लेके जाना है तो आप वहाँ पर slash and का use करेंगे इसी तरीके से हम carriage return का use करते हैं अगर आपने जहाँ पे carriage return लगा दिया तो उसके बाद की जो value होती है या जो बाद में आपने sentence लिखा होता है वो जाके print होता है now students अब हम बात करते हैं slash t की तो जो हमारे slash t है वो क्या है tab है देखे tab basically क्या होता है अगर आप चाहते हैं कि आपने कोई sentence लिखा तो इसके बीच में space आ जाए ठीक है तो आप वहाँ पर हमारे पास में दो तरीके के tab दिये होते हैं एक हमारे पास में horizontal tab होता है और दूसरा हमारे पास में क्या होता है vertical tab होता है अगर आप चाहते हैं कि horizontal space आए यानि कि serial line में आपके पास में space आए तो आप वहाँ पर horizontal tab का use करोगे और अगर हम vertical tab की बात करें तो vertical tab किस तरीके का होता है top to bottom अगर आप यह चाहते हैं कि आपको इस तरीके से space देना है lines के बीच में आपको space देना है तो आप वहाँ पर क्या करेंगे vertical tab का use करेंगे now students हमारे पास में अगर आप चाहते हो back slash देखे, escape sequence का एक use और भी है कि suppose हमारे पास में कोई key work नहीं कर रही है suppose आपको new line character में line को लेके जाना है और वहाँ पर end आपका work नहीं कर रहा है directly programming में तो आप वहाँ पर slash end का use कर सकते हो now students आपको double quotes लगाने है sentence में मैंने आपको बताया कि जहाँ पर हमारे पास में string होती है वहाँ पर हम क्या use करते हैं double quotes का use करते हैं वहाँ पर हम क्या करेंगे double quotes का use करेंगे तो double quote लगाने के लिए आपको यहाँ पर back slash और double quotes लगाने पड़ते हैं तो यह programming में जाके implement होता है now students अगर आपको question mark पूट करना है तो आप वहाँ पर back slash question mark लगा देंगे तो automatically programming में क्या आजाएगा आपके पास में एक question mark आ जाएगा suppose आपको किसी octal number को represent करना है तो आप वहाँ पर backward slash back slash लगा के 000 लिखेंगे तो इससे क्या हो जाएगा हमारे पास में octal number representation हो जाएगा आपको यह पता चल जाएगा कि यह क्या है हमारा octal number है इसी तरीके से आप hexadecimal number को भी represent कर सकते हो उसके लिए आपको back slash small x it means hexadecimal number suppose आपको कहीं पर कोई null value देनी है तो आप वहाँ पे backward slash और o लगा देते हैं it means null देखें null का basically मतलब क्या है कि वहाँ पे कोई भी value present नहीं है now students अब हम एक program देखते हैं और देखते हैं कि हम किस तरीके से हम escape sequence का use करेंगे देखें यहाँ पे जो program बनाया गया है c program to illustrate आपको क्या करना है backward slash और a का use करना है तो यह जो हमारे पास में escape sequence है यह आपको alarm और beep का sound देता है तो इसको कैसे use करेंगे आप programming में हमने क्या किया सबसे पहले file को include किया standard input output file को जैसा कि आपको बताया गया है कि इस file में हमारे पास में print app function दिया होता है जब तक आप इस file को अपने program में attach नहीं करोगे तब तक हम print app function का use नहीं कर सकते हैं तो मैंने यहाँ पे लिख दिया कि my mobile number is 7 8 4 3 5 4 9 8 0 2 आपने देखा होगा जब भी हम कोई number को dial करते हैं तो beep का sound आता है तो आप इस तरीके से अपने program में output में beep का sound produce कर सकते हैं now students अब हम एक program और देखते हैं देखे यहाँ पे मैंने क्या किया है slash ठीका use किया है यानि क्या है horizontal tabbing है अब यहाँ पे hello और c programming के बीच में space आ जाएगा वैसे तो normal क्या होता है कि एक का space आता है one space आता है लेकिन अगर आप tab का use करेंगे तो आपके पास में four space आ जाएगे यह depend करता है कि operating system किस तरीके का है कहीं कहीं पर eight space का tab होता है कहीं कहीं पर four space का tab होता है तो सबसे पहले हमने क्या किया यहाँ पे इस file को include किया इसके बाद main function का use किया now printf hello slash t c programming अब यहाँ पे जो आपका output print होगा वो hello उसके आतमे space आ जाएगा फिर c programming तो इस तरीके से हम अपने programs में escape sequence का use करते हैं एक भरम दुबारा escape sequence की definition देखते हैं escape sequence ऐसी characters होते हैं जिनको programming में directly implement करना मुश्किल होता है उनको हम एक combination के थूर रिप्रेजेंट करते हैं हमें वहाँ पे back slash और कोई character का use करना होता है मैं आशा करता हूँ कि आपको इस lecture समझ में आया होगा धन्यवाद